Hi everyone and welcome to current affairs funda. आज की इस वीडियो में हम लोग न्यू पैटर्न के जो क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं, लास्ट टाइम आपका आईबीपीएस क्लर्क का जो मेंस हुआ था उसमें भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पे जो पैटर्न होता है वो रिपीट होते रहते हैं आईबीपीएस और एसबीआई में। तो उस क्वेश्चन को हम देखेंगे, उसके बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है उनको हम सीखेंगे। तो दो लेक्चर आएंगे इस टॉपिक पे। उन इस एक में हम लोग बिल्कुल लेवल वन के क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे एंड टू में हम लोग एडवांस लेवल को कंप्लीट करेंगे। I am sure अगर आप इस पूरे लेक्चर को देख लेते हैं तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस लेक्चर का जो फीडबैक है प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। और ऐसे ही नए नए पैटर्न के अगर क्वेश्चंस आपके पास है so you can mail me on currentaffairsfunda1@gmail.com। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम लोग दो सेट को देखने वाले हैं। एक सेट जो है वो मैंने प्रैक्टिस के लिए रखा है जिसमें मैं आपको सिखाऊंगी कि इस टाइप के क्वेश्चन कैसे करे जाते हैं। दूसरा सेट जो है वो आपका बिल्कुल मेमोरी बेस्ड है, जैसा कि आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था उस पर बेस्ड है। दोनों ही सेट को देखते हैं। पहले देखते हैं हम लोग सेट वन को। देखिए इस टाइप के जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं इसमें आपको दो रो गिवन होती हैं, ये रो वन है और ये रो टू है। उसके बाद यहाँ पे कुछ कंडीशंस लगाई जाती हैं इन नंबर्स को लेके, ये जो नंबर्स गिवन है इन नंबर्स को लेके कुछ कंडीशंस लगाई जाती हैं एंड uh, उसके बाद आपको ये कंडीशन को फॉलो करना होता है और नंबर्स के नंबर्स को आगे बढ़ाना होता है। आगे बढ़ाने के साथ इन्होंने जो भी पूछा होता है, जैसे कि यहाँ पे ये कहा गया है कि find the sum of resultant of two rows. तो इन्होंने क्या कहा है कि आप फर्स्ट रो का और सेकेंड रो का जो सम है उसको बताइए कि वो क्या होगा। तो इसका सम निकालने के लिए पहले आपको जो यहाँ पे ये रो दी गई है, रो आपको जो एक रो दी गई है उसमें जो नंबर दिए हैं उन नंबर्स का आपको एक नंबर बनाना होता है और वो जो एक नंबर है वो कैसे बनेगा, इन कंडीशन पर बेस्ड बनता है। कंडीशन पर बेस्ड कैसे होता है, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले दो नंबर को लेते हैं, इन दो नंबर यानी कि फर्स्ट एंड सेकंड नंबर को लेते हैं, इन दो नंबर को लेते हैं। उसके बाद ये देखते हैं कि इन दो नंबर में कौन सी कंडीशन फॉलो हो रही है, इन पांच में से कौन सी कंडीशन फॉलो हो रही है। जो भी कंडीशन फॉलो होती है उसको हम लगाते हैं और लगाने के बाद जो भी आपका रिजल्ट निकल के आता है, मान लीजिए पांच निकल के आया तो फिर पांच और फिर जो नेक्स्ट नंबर होता है सत्रह, उनको देखते हैं कि इनमें यहाँ पे कौन सी कंडीशन लिखेगी और फिर जो निकल कर आएगा उसको हम लोग इसका रिजल्ट मानते हैं या फिर इस रो का रिजल्ट मानते हैं। मैं करके दिखाऊंगी तो आप ज़्यादा अच्छे से समझेंगे। जैसे कि यहाँ पे जो स्टेप वन है उसमें ये कहा गया है कि if an odd number is followed by an even number then the resultant will be the addition of both number. यानी कि अगर कोई भी ऑड नंबर के आगे क्या आएगा, आपका इवन नंबर आएगा, तो उसका जो रिजल्ट है वो क्या होगा, दोनों नंबर को हमें ऐड करना होगा। आगे कह रहे हैं if an even number is followed by a perfect square then the resultant will be the difference of the square number and the even number. यहाँ पे ये कहा गया है कि अगर कोई भी इवन नंबर के आगे परफेक्ट स्क्वायर आता है तो उसका जो रिजल्ट है वो क्या होगा, वो हम यहाँ पे डिफरेंस निकालेंगे किसका, परफेक्ट स्क्वायर का और इवन नंबर का, दोनों में डिफरेंस निकाल देंगे। ठीक, देन स्टेप थ्री क्या बोल रहा है, स्टेप थ्री में कहा गया है अगर कोई भी इवन नंबर जो है उसके आगे अनदर इवन नंबर आता है but not a perfect square, लेकिन वो परफेक्ट स्क्वायर ना हो तो उसका जो रिजल्ट होगा वो कैसा निकलेगा, दोनों को ऐड करके निकलेगा, addition of both the numbers. Then step four given है, इफ एन इवन नंबर, अगर आपका इवन नंबर जो है उसके आगे ऑड नंबर आता है लेकिन परफेक्ट स्क्वायर नहीं आता है तब आप उसे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, राइट। देन आगे कहा गया है if an odd number is followed by another odd number, अगर किसी ऑड नंबर के आगे फिर ऑड नंबर आ जाता है तो उसका जो रिजल्ट होगा वो क्या होगा, डिवीजन होगा first number by the second number, यानी कि आप पहले नंबर को दूसरे वाले नंबर से क्या कर दोगे, डिवाइड कर दोगे, ठीक। तो यहाँ पे इन्होंने एक कंडीशन लगाई है। अब देखो यहाँ पे पहला जो कहा गया है वो क्या है, यहाँ पे आप देखोगे ये आठ है और ये पच्चीस है, तो पहला नंबर जो है वो आपका इवन है और दूसरा नंबर क्या है आपका यहाँ पे ऑड है, और ऑड होने के संग ये क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर भी है। तो यहाँ पे देखो कौन सी कंडीशन लगेगी, इवन के आगे यहाँ पे परफेक्ट स्क्वायर ऑड नंबर आ रहा है, तो यहाँ पे आप देखोगे फोर वाला आई थिंक लगेगा, if an even number is followed by an odd number but not a perfect square, sorry यहाँ पे not a perfect square given है तो इसको छोड़ते हैं, यहाँ पे ये वाली लगेगा आई थिंक। यहाँ पे ये कहा गया है if an even number is followed by a perfect square then the resultant will be the difference of that square number and the even number, यानी कि अगर आपके इवन नंबर के आगे परफेक्ट स्क्वायर आता है तो उसका जो रिजल्ट है वो क्या होगा, डिफरेंस निकालेंगे आप। तो यानी कि आठ और पच्चीस में आप क्या करेंगे, प्लस माइनस ये सब नहीं करेंगे और कंडीशन के अकॉर्डिंग चलेंगे। तो यहाँ पे ये कहा गया है कि आपको इसका डिफरेंस निकालना है। ओके, तो डिफरेंस निकालोगे तो आपका आठ और पच्चीस का डिफरेंस कितना आएगा, सत्रह आएगा। ओके, तो आठ और पच्चीस का डिफरेंस यहाँ पे आ जाएगा सत्रह। अब आपके पास आठ और पच्चीस का जो रिजल्ट है वो सत्रह निकल कर आ गया। तो अब आपका क्या आया यहाँ पे सत्रह और सत्रह, दोनों ही नंबर क्या है आपके यहाँ पे ऑड है। तो आपकी फिफ्थ वाली कंडीशन लगेगी, if an odd number is followed by another odd number then the resultant will be the division of first number by the second number. तो आपको फर्स्ट नंबर को सेकंड नंबर से डिवाइड कर देना है। तो अगर आप डिवाइड करोगे तो सत्रह को सत्रह से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा आपका, वन आएगा। ओके, सेवनटीन वन जो सेवनटीन, तो आपका यहाँ पे जो पहली रो है उसका रिजल्ट क्या निकलेगा, वन निकलेगा। अब आप आ जाओ सेकेंड रो पे। तो सेकेंड रो में अगर आप पहले के जो दो नंबर लोगे तो उसमें क्या है, पहला इवन है दूसरा ऑड है। तो आपका कौन सा यहाँ पे कंडीशन लगेगी, ये वाली लगेगी फोर वाली, क्योंकि अभी हमने पढ़ा था not a perfect square. Okay, if an even number is followed by an odd number, अगर इवन नंबर के आगे आपका ऑड नंबर आता है लेकिन परफेक्ट स्क्वायर ना हो तो इसका क्या होगा, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे इवन नंबर के आगे ऑड नंबर आ रहा है और ऑड नंबर जो है वो एक परफेक्ट स्क्वायर भी नहीं है, तो इनको, इन दोनों को हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। सो मल्टीप्लाई करोगे तो चार तिया कितना होता है, बारह। तो यानी कि इन दोनों का जो रिजल्ट है वो क्या निकल के आएगा, बारह। अब हम बारह और दो को साथ में लेंगे। बारह और दो को अगर आप साथ में लोगे तो दोनों ही नंबर कैसे हैं, यहाँ पे इवन नंबर है, दोनों ही इवन नंबर है, तो इसमें क्या कंडीशन लगेगी, यहाँ पे स्टेप थ्री वाली शायद, if an even number is followed by another even number but not a perfect square then the resultant will be the addition of both the numbers. तो यहाँ पे क्या करना है, इनको, इन दोनों ही नंबर को ऐड कर देना है। सो बारह और दो को ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा, ठीक। तो इस रो का जो रिजल्ट है वो क्या आया निकल के, फोर्टीन, और इस रो का रिजल्ट निकल के आया आपका वन।
तो यहाँ पे हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि find the sum of two rows, तो आपको दोनों का सम बताना है, टोटल सम कितना हो जाएगा यहाँ पे पंद्रह। सो ऑप्शन नंबर वन होगा इसका करेक्ट आंसर। तो इस तरीके से इस टाइप के क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना है। अभी स्टार्टिंग है तो आपको देर लगेगी, लेकिन जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करोगे इस क्वेश्चन को ईजिली करते जाओगे। आगे के क्वेश्चंस भी आप जरूर देखिएगा, जो मैंने सेट टू लगाया है वो, क्योंकि उसमें आपकी यहाँ पे मिसिंग नंबर टाइप आया है। जैसे कि यहाँ थ्री दे रखा है ना, तो यहाँ पे थ्री नहीं देंगे, वो एक्स लिख देंगे, फिर बोलेंगे बताओ एक्स की जगह पे क्या आएगा। तो आगे क्वेश्चंस काफी इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, तो आप इस पूरे लेक्चर को देखिएगा। देन आपसे कहा गया है find the multiplication of two rows, तो आपको दो रोज की मल्टीप्लिकेशन करनी है। तो पहली रो का हम लोग रिजल्ट निकालते हैं, तो यहाँ पे क्या है आपका ऑड है और यहाँ पे आपका इवन है। तो गिवन है if an odd number is followed by an even number the resultant will be the addition of both number. तो यहाँ पे अगर ऑड नंबर के आगे इवन नंबर आता है तो आप दोनों को ऐड कर दोगे। तो दोनों को ऐड करो, छह पाँच कितना हो गया यहाँ पे ग्यारह हो गया। अब देखो ग्यारह क्या है, एक ऑड नंबर है, एक जो है वो भी एक ऑड नंबर है। तो यहाँ पे कौन सा लगेगा आपका फिफ्थ स्टेप, यानी कि फिफ्थ कंडीशन लगेगी। If an odd number is followed by another odd number then the resultant will be the division of first number by the second number. तो यहाँ पे ये कहा गया है कि आपका जो फर्स्ट नंबर है वो सेकंड नंबर से डिवाइड हो जाएगा। So first number second number से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या आएगा आपका वन से इलेवन को डिवाइड करोगे तो आपका इलेवन ही आएगा, इलेवन ऐसे लिख दोगे। फिर आप देखोगे यहाँ पे इस रो की बात करोगे तो इसमें आप इन दोनों नंबर्स को ले लीजिए, ये आपका इवन नंबर है, ये भी इवन नंबर है, दोनों इवन नंबर है। तो यहाँ पे आपकी थर्ड कंडीशन लगेगी, if an even number is followed by another even number but not a perfect square then the resultant will be the addition of both the number. So दोनों को आप ऐड कर दोगे तो कितना आ जाएगा आपका सोलह आ जाएगा। ठीक, तो अब आपको मिल गया सोलह और एक मिल गया तीन। ठीक, अब सोलह जो है वो एक इवन नंबर है, तीन जो है वो एक ऑड नंबर है। तो ये कौन सी कंडीशन लगेगी, इवन यहाँ पे गिवन है और यहाँ पे गिवन है, ओके, तो फोर लगेगी। If an even number is followed by an odd number but not a perfect square then the resultant comes by multiplying the numbers. तो यहाँ पे इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना। तो सोलह तिया कितना होता है, सोलह एकम सोलह, सोलह दूनी बत्तीस और सोलह तिया अड़तालीस, तो अड़तालीस आ जाएगा। ठीक, अब आप इन दोनों को क्या करना है, यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि दोनों रोज को मल्टीप्लाई कर देना है। तो मल्टीप्लाई कर दोगे तो यहाँ पर कितना आएगा, आठ, आठ चार बारह और पाँच, पाँच सौ अट्ठाईस आएगा। सो ऑप्शन नंबर थ्री होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। ओके, देन आपको डिफरेंस निकालना है फर्स्ट रो का एंड सेकेंड रो का। चलो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ती हूँ, ये सेट वन का लास्ट क्वेश्चन है इसलिए मैं आपके लिए छोड़ रही हूँ। अब मैं सेट टू को आप लोगों को कराऊंगी। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में क्या होगा। इन पर सबसे पहले आप वैसे ही करेंगे, पहले इन दोनों को, इन दोनों को लीजिए, इन दोनों पे जो कंडीशन लग रही है उसके अकॉर्डिंग इसको प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड जो भी ये लोग करने को बोल रहे हैं वो करिए। फिर जो इसका रिजल्ट निकल कर आए, रिजल्ट के बाद जो भी नंबर निकल आए, फिर ये नंबर और ये नंबर को पिक करिए, इन दोनों का जो भी रिजल्ट निकल के आए वो आपका पहली रो का रिजल्ट होगा। ठीक, उसके बाद आप लोग इन दोनों नंबर को लीजिए, इन दोनों नंबर का जो भी रिजल्ट निकल के आए तो वो रिजल्ट वाला नंबर और फिर ग्यारह, इन दोनों को साथ में लीजिए और फिर इसको यहाँ पे लिखिए, दोनों का डिफरेंस निकालिए और बताइए कि इनमें से कौन सा डिफरेंस जो है वो निकल के यहाँ पे आ रहा है। ओके, चलिए अब सेट टू पे मूव करते हैं और सेट टू जो है ये आपका मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, तो आपको एक अंदाजा भी लग जाएगा कि क्वेश्चंस जो हैं वो आपके एग्जाम में कैसे पूछे जाते हैं। So first question is here. यहाँ पे ये कहा गया है find the sum of two rows. उससे पहले हम लोग यहाँ पे कंडीशन पढ़ लेते हैं, बिकॉज सेट आपका अलग है तो यहाँ पे कंडीशन भी अलग होगी। तो यहाँ पे ये कहा गया है if an even number is followed by an odd prime number, okay, यहाँ पे प्राइम नंबर भी ऐड कर दिया गया है। If an odd prime number then the resultant will be the addition of both the number. सबको क्या करना है, एडिशन करना है दोनों ही नंबर का। आगे कहा गया है if an odd number is followed by a perfect square then the resultant will be the difference of the square number and the odd number. Then given है if an odd number is followed by another odd number but not a perfect square then the resultant will be the addition of both the numbers. तो आपको क्या करना है, एडिशन करना है। देन इसके बाद कहा गया है if an even number is followed by an odd number but not a prime number, यहाँ पे कहा गया है नॉन प्राइम नंबर, ठीक है। पहले क्या कहा गया था, प्राइम नंबर के बारे में बताया गया था। तो अगर प्राइम होता है तो हम क्या करेंगे, एडिशन करेंगे, लेकिन अगर इवन नंबर किसी ऐसे नंबर को फॉलो कर रहा है जो कि ऑड है लेकिन प्राइम नहीं है, तो उसका जो रिजल्ट है वो क्या होगा कि आपको डिफरेंस निकालना है ऑड नंबर का और इवन नंबर का, राइट। उसके बाद स्टेप फाइव बताया गया है if an odd number is followed by an even number, अगर आपका ऑड नंबर के आगे इवन नंबर आता है तो आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है इन्हें। तो चलो देखते हैं इसको। पहला नंबर क्या है आपका छः और दूसरा नंबर है पाँच। अब आपको प्राइम नंबर को लेके ध्यान रखना है, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, ये हो गया इवन नंबर, लेकिन पांच क्या हो गया आपका ऑड हो गया और एक प्राइम नंबर हो गया, ठीक है, ऑड प्राइम नंबर है। तो यानी कि आपका even number is followed by odd prime number. तो यहाँ पे आपके फर्स्ट स्टेप में शायद यही लिखा है कि if an even number is followed by an odd prime number then the resultant will be the addition of both the numbers. तो आपको दोनों को क्या करना है, ऐड कर देना है। तो छः और पाँच कितना हो जाएगा यहाँ पे ग्यारह, तो यहाँ पर आपका ग्यारह आ जाएगा। अब आप देखो ग्यारह है आपके पास, यानी कि ये एक ऑड नंबर है और ये फॉलो किसे कर रहा है, इवन नंबर को। तो यहाँ पर आप देखो कि ये लिखा है if an odd number is followed by an even number then the resultant comes by multiplying the numbers. दोनों का आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो ग्यारह दूनी कितने हो जाएगा आपका यहाँ पे बाईस, ठीक। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं तो यहाँ पर क्या है ग्यारह और यहाँ पे है चार, यानी कि ये एक ऑड नंबर है और ये एक इवन नंबर है। तो ऑड एंड इवन है, तो यहाँ पे एक ए, दूसरी बात ये इवन के संग क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर भी है, ठीक। तो यहाँ पे देखते हैं इवन नंबर ऑड नंबर से कंडीशन कौन कौन सी है। एक तो ये है odd number is followed by even number, लेकिन यहाँ पे जो कंडीशन है वो कौन सी लगेगी, ऊपर वाली लगेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे if an odd number is followed by a perfect square, हम लोग क्या करते हैं, प्रायोरिटी हम लोग सबसे पहले स्क्वायर वाले को देते हैं, उसके बाद हम लोग इवन नंबर को देते हैं। अब जैसे कि आप बोलोगे कि मैम यहाँ पे तो परफेक्ट स्क्वायर भी हो गया है एंड यहाँ पर क्या हो गया है, ये एक इवन नंबर भी है, तो आप लोग इवन नंबर वाली जो प्रायोरिटी है उसे नहीं देंगे, आप पहले क्या करेंगे, परफेक्ट स्क्वायर को देंगे। तो यहाँ पे ये कहा गया है if an odd number is followed by perfect square then the resultant will be the difference of square number and the odd number. Okay, तो इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है।
तो यहाँ पे इन्होंने कहा, क्या कहा गया है कि डिफरेंस निकाल दोगे तो 11 और 4 का डिफरेंस क्या होगा, 11 और 4 का डिफरेंस आ जाएगा यहाँ पे 7, ठीक है। तो यहाँ पे 7 हो गया, ये 3 हो गया, दोनों क्या है, ऑड नंबर है। तो दोनों ऑड नंबर हैं, तो यहाँ पे देखो गिवन है odd number is followed by another odd number but not a perfect square, ठीक है। अगर ऑड नंबर किसी अनदर ऑड नंबर को फॉलो कर रहा है लेकिन परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, then the resultant will be addition of both the number. तो दोनों नंबर को हम लोग क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो 7 और 3 यहाँ पे कितना हो जाएगा, 7 और 3 को ऐड करोगे तो हो जाएगा यहाँ पे 7 8 9 10। ओके, अब इन दोनों को क्या करना है आपको, फाइंड द सम, इन दोनों का सम फाइंड करना है। दोनों का सम करोगे कितना आ जाएगा यहाँ पे 32, ऑप्शन नंबर बी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। अब दूसरी बात, इस चीज में कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा कि यहाँ पे जो कंडीशन है वो दोनों लगेंगी, क्योंकि ये एक 4 जो है वो एक इवन नंबर भी था और एक परफेक्ट स्क्वायर भी था। इस बात का हमेशा ध्यान रखना, इवन और ऑड वाली जो कंडीशन होती है उसको लगाने से पहले हम प्रायोरिटी किसे देते हैं, प्राइम नंबर को देते हैं, स्क्वायर को देते हैं, क्यूब को देते हैं। ओके, इन कंडीशंस को हम पहले प्रायोरिटी देते हैं। ये कंडीशंस अगर आपकी गिवन होती है तो हम इन्हीं कंडीशन को फॉलो करते हैं, ये कंडीशन नहीं होती है तब हम लोग उसे इवन एंड ऑड नंबर लेके चलते हैं, लेकिन इसको हम लोग प्रायोरिटी देते हैं, ठीक है। तो इस चीज को आप इस वाले पैटर्न में याद रखिएगा। फिर यहाँ पे कहा गया है if the sum of resultant of two rows is 44 then the find of value of x। तो यहाँ पे ये कहा गया है अगर इन दोनों का सम जो है 44 है तो आप लोग x की वैल्यू बताओ। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग रो 1 जो है उसका रिजल्ट देखते हैं क्या होगा। सो 14 यहाँ पे एंड 7 यहाँ पर है, तो 14 is a even number and 7 is a odd prime number. तो even number is followed by an odd prime number, right. तो फर्स्ट आपका स्टेप जो गिवन है वो है if an even number is followed by an odd prime number then the resultant will be the addition of both the numbers. तो आप 14 और 7 दोनों को क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे। तो अगर आप इसे ऐड करोगे तो कितना आएगा आपका 21 आ जाएगा। सो 21 एंड 5। नाउ आपका जो 21 है वो क्या है, यहाँ पे एक ऑड नंबर है but 5 is a odd prime number. Okay, तो यहाँ पे देखते हैं कौन सा जो कंडीशन है वो लगेगी। तो यहाँ पे ये कहा गया है कि if odd number is followed by another odd number but not a perfect square. Okay, यहाँ पे ये कहा गया है ऑड नंबर जो है वो ऑड नंबर को फाइंड, ऑड नंबर को फॉलो करे लेकिन परफेक्ट स्क्वायर ना हो। लेकिन एक बार ये देख लेते हैं कहीं ऐसा तो नहीं है odd number is followed by odd number, sorry odd prime number, इस टाइप की कोई कंडीशन तो नहीं है। तो आप देखोगे यहाँ पे गिवन है odd number is followed by even number, even number is followed by odd prime number and odd number is followed by perfect square, यहाँ पे ये कह रखा है एंड यहाँ पे इवन नंबर के बारे में दे रखा है। तो बेसिकली आपकी इसमें एक ही कंडीशन लग रही है, if an odd number is followed by another odd number but not a perfect square then the resultant will be the addition of both the numbers. तो यहाँ पे इन दोनों ही नंबर को क्या करना है, ऐड कर देना है। तो अगर यहाँ पे इसे ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा 26। अब 26 आएगा तो 44 में से 26 माइनस कर दो क्योंकि टोटल सम जो है वो आपका 44 आ रहा है। सो 44 में से अगर आप 26 को माइनस कर दोगे तो कितना आएगा 18, यानी कि जो ये वाली रो है इसका सम कितना होगा आपका, या फिर इसका जो रिजल्ट होगा वो कितना होगा आपका 18 होगा। ओके, तो 18 लाने के लिए यहाँ पे कौन सा नंबर होना चाहिए ये हम देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे ये देखोगे, ये तो लिखा है 12, ठीक, 12 यहाँ पे लिखा है। तो यहाँ पे इन्होंने ये कहा है कि if an even number is followed by odd prime number then the resultant will be the addition of both the numbers. तो अगर यहाँ पे कोई भी इवन नंबर लिखा है और अगर उसको ऑड प्राइम नंबर से फॉलो करवाया जाए या फिर इसके आगे ऑड प्राइम नंबर आ जाए तो यहाँ पे क्या करना है, एडिशन करना है बोथ दी नंबर्स, ठीक है। देखो मैं इसका सीधा सिंपल तरीका बताती हूँ कि इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं इसमें आप ऑप्शन को पिक कर लिया करो तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। अदरवाइज आप खुद से नंबर कैसे लगाते जाओगे कौन सा नंबर लगेगा, और उस टाइम जब टाइमर चल रहा होता है ना थोड़ा सा माइंड भी हमारा आ, मतलब थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है माइंड में भी हमारा, तो बेहतर होता है कि इसमें आप ऑप्शन को पिक करते जाओ। तो पहला ऑप्शन पिक कर लो कि अगर मैं यहाँ पे तीन रख देता हूँ या रख देती हूँ तो इवन नंबर क्या हो जाएगा, followed by odd prime number, तो इसका जो रिजल्ट होगा वो क्या होगा, एडिशन बोथ दी नंबर। तो बारह और तीन को प्लस करोगे कितना आ जाएगा, पंद्रह। अब यहाँ पे ये ऑड नंबर है, ऑड नंबर किसे फॉलो कर रहा है, इवन नंबर को फॉलो कर रहा है। सो अगर ऑड नंबर आपका इवन नंबर को फॉलो कर रहा है तो आप इतना तो अंदाजा लगा सकते हो कि अगर पंद्रह और छह को प्लस करोगे तब भी आपका अट्ठारह नहीं आएगा, पंद्रह में से छह को माइनस करोगे तब भी आपका अट्ठारह नहीं आएगा, मतलब पंद्रह और छह से अट्ठारह नहीं बनेगा, तो बेसिकली आपका तीन नहीं आएगा, ठीक। इसमें आपको कंडीशन देखने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे ही अंदाजा लगा सकते हो। अगर मान लो यहाँ पर आपका नौ आ रहा है, अगर यहाँ पे नौ आ रहा है तो यहाँ पे ये क्या हो गया कि if even number is followed by even number, sorry even number is followed by odd number, और you can see even number is followed by perfect square. तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कौन सी कंडीशन है, even number is followed by odd prime number, तो ये तो लगेगी नहीं बिकॉज ऑड नंबर है but nine is not a prime number. Then यहाँ पे फिर सेकंड कंडीशन ये है, if an even number is followed by odd number but not a prime number then the resultant will be the difference of the odd number and the even number. तो इन दोनों का क्या होगा, डिफरेंस निकलेगा। डिफरेंस निकालो कितना आ जाएगा, बारह में से नौ को माइनस करोगे तो तीन आ जाएगा। तो यहाँ पे अब आपको एक ऑड मिल गया और एक आपको क्या मिल गया, इवन मिल गया। तो ऑड और इवन होगा, तो यहाँ पे गिवन है आपकी फिफ्थ स्टेप कि if an odd number is followed by even number then the resultant comes by multiplying the number. तो दोनों क्या करेंगे आप मल्टीप्लाई करोगे तो छह तीन कितना हो जाएगा, अट्ठारह। तो यहाँ पे आप देखोगे जो हमने नौ रखा उससे हमारी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, अट्ठारह आंसर भी आ गया। तो ऑप्शन नंबर बी होगा करेक्ट आंसर। तो इस टाइप के क्वेश्चन को हमें ऐसे ही करना है कि इसको आप लोग बिना ज्यादा इसमें दिमाग लगाए या अपने टाइम को वेस्ट करे, फटाफट से ऑप्शन पर आ जाओ और ऑप्शन से सेटिस्फाई करने की कोशिश करो, ठीक। देन नेक्स्ट गिवन है find the difference between resultant of first and second row. तो यहाँ पे ये कहा गया है कि आपको डिफरेंस बताना है पहली एंड सेकंड रो का, ओके। तो यहाँ पे देखो क्या है आपका ऑड नंबर है एंड यहाँ पे क्या है आपका इवन नंबर है। तो फर्स्ट सॉरी जो आपकी लास्ट कंडीशन है वो गिवन है कि if an odd number is followed by even number, लेकिन यहाँ पे जो फोर है वो क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर है। तो हम लोग सेकंड कंडीशन पे मूव करेंगे। If an odd number is followed by a perfect square then the resultant will be the difference of the square number and the odd number. तो स्क्वायर और ऑड दोनों का आप क्या करोगे, यहाँ पे डिफरेंस निकालो, कितना आएगा तीन। तो तीन is a odd prime number and आठ इज अ even number. Okay, तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपका जो ऑड नंबर है वो क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है इवन नंबर को। तो यहाँ पे आपका गिवन है कि odd number is followed by an even number, then the resultant comes by multiplying the number. दोनों नंबर क्या करोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे। सो इनको मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना आ जाएगा आपका आठ तिया चौबीस, राइट। इसकी बात करते हैं तो यहाँ पे 11 और 9 गिवन है। सो 11 और 9, 11 क्या हो गया आपका ऑड नंबर हो गया, एंड ये फॉलो किसे कर रहा है, परफेक्ट स्क्वायर को कर रहा है। सो 11 आपका ऑड नंबर परफेक्ट स्क्वायर को फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पे सेम आपका स्टेप 2 लगेगा कि यहाँ पे क्या करना होगा, इसका डिफरेंस निकालना होगा। तो 11 और 9 का डिफरेंस कितना हो जाएगा यहाँ पे 2। अब यहाँ पे इवन नंबर जो है फॉलो किसे कर रहा है, वो एक ऑड प्राइम नंबर को फॉलो कर रहा है। तो आपका जो सबसे पहले गिवन था, if an number If an even number is followed by an odd prime number, then the resultant will be the addition of both the numbers. तो आपको दोनों नंबर को ऐड कर देना है। दोनों नंबर को ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, 13, 14 और 15। तो यहाँ पर आ जाएगा 15। तो इसका रिजल्ट क्या आया आपका 24, इसका रिजल्ट क्या आया 15। अब इन्होंने बोला है find the difference between the resultant of first and second row. आपको फर्स्ट एंड सेकंड रो का डिफरेंस निकालना है। सो डिफरेंस निकालोगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे 9। सो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका करेक्ट आंसर। ओके, चलिए फिर इस सेशन को हम यहीं पे दी एंड करते हैं। एंड प्लीज़ बताइएगा कि ये क्वेश्चन आपको कैसा लगा। एंड इसी टाइप के जो इसका जो एक हाई लेवल भी होता है जिसमें सार आपके जैसे कि अभी हमने एक ही क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करा था जिसमें आपका मिसिंग नंबर था, राइट, जिसमें एक्स की वैल्यू आपसे पूछी गई थी। तो इसी टाइप के क्वेश्चंस को हम और भी लेकर आएंगे। इसका जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें हम लोग ऐसे ही क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो इस ये जो टॉपिक है ये बस दो ही आपकी वीडियोस में एंड हो जाएगा। इसको फिर आपकी फिर आपके ऊपर रह जाता है कि आप कितना प्रैक्टिस करते हो। सो आप यहाँ पे कुछ प्लेलिस्ट को ऐड करा गया है जो आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, बैंक, SSC एंड रेलवे, उसको जाके आप व्यू कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thanks for watching this video, have a nice day.